Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 1 से example5 करेंगे। Find the decimal expansions of ten by three, seven by eight and one by seven. ये तीन फ्रैक्शन फॉर्म में लिखे हुए हैं नंबर्स, इनको आपको डिवाइड करना है। डिवाइड करके आंसर को डेसिमल की फॉर्म में लिखना है, उसे ही हम बोलते हैं डेसिमल एक्सपेंशन। तो पहला नंबर है टेन बाय थ्री। तो टेन बाय थ्री को जब हम डिवाइड करेंगे तो न्यूमरेटर को तो अंदर रखते हैं हमेशा, 10 यहाँ रहेगा और ये 3 से इसको डिवाइड किया जाएगा। अब थ्री थ्री ज़ार होता है 9, माइनस करके रिमाइंडर आ गया है 1। अब 1 जो है इसके आगे कोई नंबर तो है नहीं 10 के आगे, तो हम यहाँ पे इसको नहीं छोड़ेंगे क्योंकि हमें आंसर डेसिमल में लिखना है ना, तो इसमें डेसिमल लगा के और यहाँ भी एक डेसिमल लगा देंगे, इस नंबर को थोड़ा हम बढ़ा लेंगे। तो पॉइंट के बाद ज़ीरो लगा लेंगे, टेंथ प्लेस के ऊपर ज़ीरो आ गया। अब ऊपर से ये ज़ीरो उतार लिया। अब यहाँ पे 10 है तो थ्री थ्री ज़ार ये फिर से 9 पे चला जाएगा और माइनस होके फिर से 1 आ गया। अब फिर से यहाँ हम एक ज़ीरो लगा लेंगे और इस ज़ीरो को यहाँ पे उतार लेंगे। अब ये फिर से 3 पे ही जाएगा, तो ये फिर से थ्री थ्री ज़ार नाइन हो गया और फिर से 1 आ गया। फिर से यहाँ पे एक ज़ीरो ऐड करके और इस ज़ीरो को उतार के यहाँ पे लिख लेंगे तो ये 10 हो जाएगा, तो ये फिर थ्री थ्री ज़ार फिर से ये 9 पे ही जाएगा। तो आप इसमें ये देख रहे हैं कि हर बार हमने ज़ीरो ऐड कर करके इसको बढ़ाते जा रहे हैं और जब भी हम टेबल चला रहे हैं तो 10 के नीचे थ्री थ्री ज़ार नाइन आ रहा है, हर बार रिमाइंडर 1 आ रहा है। 1 में फिर से ज़ीरो लगा रहे हैं तो 10 बन रहा है और फिर से ये थ्री थ्री ज़ार नाइन पे जा रहा है। तो अब इसके आगे आप इसे कितना भी करते हुए जाओगे हर बार ये चीज़ रिपीट होती जाएगी और ये जो डिवीज़न है ये कभी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि हमेशा रिमाइंडर 1 आता जाएगा, उसमें फिर 0 लग के 10 बनता जाएगा और थ्री थ्री ज़ार बार बार यहाँ 3 आता रहेगा और 9 आता रहेगा और फिर से 1 आ जाएगा। तो यहाँ पे ये सवाल आपका इसी तरह से फर्दर चलता रहेगा। अब इसको हम लिखेंगे कैसे, ये तो पता चल गया कि 3.3 और ये 3 कभी ख़त्म नहीं होगा। इट मीन्स ये जो चीज़ है ना ये बार बार आ रही है, ये जो 3 है, तो इसको हम इस तरह से लिख देते हैं 3.3, और ये क्योंकि 3 बार बार आएगा अब तो इसके ऊपर हम ये बार लगा देते हैं। ये हो गई है इसकी डेसिमल एक्सपेंशन। इस तरह की डेसिमल एक्सपेंशन को हम बोलते हैं non terminating repeating decimal. Non terminating इसलिए क्योंकि ये टर्मिनेट नहीं हो रहा। टर्मिनेट का मतलब है सवाल का खत्म हो जाना, जब रिमाइंडर 0 आ जाता है तो वो टर्मिनेट हो जाता है, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है। और रिपीटिंग डेसिमल इसलिए क्योंकि पॉइंट के बाद ये जो 3 है ना ये बार बार रिपीट हो रहा है, रिपीट होते ही चला जाएगा। तो ये हो गया है फर्स्ट पार्ट। सेकंड है इसके अंदर सेवन बाय एट। अब इसे डिवाइड करते हैं तो सेवन को डिवाइड करना है एट से। अब क्योंकि जो एट है ये सेवन से बड़ा है तो ये ज़ीरो पे ही जाएगा। एट वन ज़ार एट भी नहीं लिख सकते हम इसके नीचे, तो एट ज़ीरो ज़ार ज़ीरो लिखेंगे। माइनस करके ये सेवन आ गया। अब आगे हमें चाहिए नंबर, तो पॉइंट यहाँ लगा लेंगे, पॉइंट यहाँ लगा लेंगे, इसको थोड़ा बढ़ा लेंगे। तो पॉइंट के बाद मैंने ये ज़ीरो लगा लिया है टेंथ प्लेस के ऊपर। अब ये ज़ीरो उतार लेंगे तो ये बन गया है सेवेंटी। अब एट का टेबल चलाएंगे, सेवेंटी के नीचे लिखेंगे एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, माइनस करेंगे, सेवेंटी में से सिक्सटी फोर माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स। अब क्योंकि पॉइंट हमने एक लगाया हुआ है ऊपर, तो हम हर स्टेप में एक ज़ीरो लिख सकते हैं और एक ज़ीरो ये जो रिमाइंडर आ रहा है इसके अंदर एक ज़ीरो लगा सकते हैं। अब ये सिक्सटी बन गया। अब एट सेवन ज़ार होता है फिफ्टी सिक्स, तो ये सेवन पे जाएगा, एट सेवन ज़ार फिफ्टी सिक्स हो गया, माइनस किया, सिक्सटी में से फिफ्टी सिक्स माइनस किया तो फोर आ गया। अब एक ज़ीरो यहाँ पे हम लगा सकते हैं क्योंकि हमने डेसिमल लगाया हुआ है। ये फोर्टी हो गया, एट फाइव ज़ार ये हो गया है पूरा फोर्टी, माइनस करके रिमाइंडर आ गया है ज़ीरो। तो जब रिमाइंडर ज़ीरो आ जाता है उस तरह की डेसिमल एक्सपेंशन को बोलते हैं हम टर्मिनेटिंग डेसिमल, यानी ये सवाल खत्म हो गया है। तो इसका आंसर हो गया है ज़ीरो पॉइंट एट सेवन फाइव, ये इसकी डेसिमल एक्सपेंशन है। तीसरे पे चलते हैं। तीसरा है one by seven, it means one को डिवाइड करना है और सेवन से डिवाइड करना है। अब यहाँ भी ये जो वन है ये सेवन से छोटा है, तो टेबल वन तक भी नहीं पढ़ सकते हम, वन नहीं पढ़ेंगे तो ज़ीरो का पढ़ेंगे, सेवन ज़ीरो ज़ार ज़ीरो, माइनस करके ये वन आ गया। अब क्योंकि हमें पॉइंट में आंसर चाहिए तो इसको बढ़ाना पड़ेगा आगे, तो यहाँ पॉइंट लगा लेंगे और यहाँ भी फिर हम यहाँ पे पॉइंट लगा के और ज़ीरो बढ़ा लेंगे, तो ये ज़ीरो नीचे आ जाएगा। अब ये बन गया है टेन, तो सेवन वन ज़ार हो गया है सेवन, माइनस करके थ्री आ गया। अब क्योंकि पॉइंट यहाँ हमने लगाया हुआ है तो हर स्टेप में रिमाइंडर में एक ज़ीरो हम लगा सकते हैं, एक से ज़्यादा नहीं लगा सकते। तो यहाँ पे एक ज़ीरो लगा लेंगे तो थर्टी हो गया। अब सेवन का टेबल पढ़ेंगे तो सेवन फोर पे जाएगा ये, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, माइनस करेंगे रिमाइंडर टू आ गया, एक ज़ीरो लगा सकते हैं, ट्वेंटी हो गया। सेवन टू ज़ार हो गया है फोर्टीन, माइनस किया तो ये सिक्स आ गया, एक ज़ीरो लगा लेंगे, सिक्सटी बन गया। सेवन एट ज़ार होता है फिफ्टी सिक्स, तो एट पे चला जाएगा, ये फिफ्टी सिक्स आ गया। माइनस किया, माइनस करके फोर आ जाएगा और एक ज़ीरो लगा लेंगे, फोर्टी हो गया। सेवन फाइव पे जाएगा, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, माइनस कर लेंगे तो फाइव आ गया, एक ज़ीरो लगा लेंगे, फिफ्टी हो गया। सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन हो गया, माइनस करके ये वन आ गया। अब देखिए ये वन आ गया है और ये स्टार्ट भी वन से ही हुआ था क्वेश्चन, ये रहा।
अब यहाँ पे हम एक ज़ीरो लगाएंगे तो ये टेन बन जाएगा और फिर ये सेवन वन ज़ार सेवन हो जाएगा और फिर ये थ्री आएगा, फिर ये ज़ीरो आ जाएगा। यानी अब यहाँ से ये रिपीट होना शुरू हो जाएगा। जैसे वन से सवाल यहाँ तक गया है ना, ऐसे ये फोर्टी नाइन तक, अब वन से फिर से शुरू हो जाएगा ये इसी तरह से। सेवन वन ज़ार सेवन हो गया, अब ये थ्री ज़ीरो हो गया, इसके बाद ये फिर से फोर पे चला जाएगा, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट। इट मीन्स अब ये रिपीट होता चला जाएगा, सेम यही स्टेप्स रिपीट होते चले जाएंगे और फिर से जो है ना नीचे आके फोर्टी नाइन आ जाएगा माइनस में और फिर वन आ जाएगा। फिर आप इसे करते चले जाओगे, ये पूरी चीज़ें फिर से रिपीट हो जाएंगी, फिर से नीचे वन आ जाएगा, टेन बन जाएगा, फिर वन से फिर से यही चीज़ शुरू हो जाएगी। यानी one four two eight five seven यहाँ आके फिर से ये जो सवाल है वन से शुरू हो जाएगा, one four two eight five seven यहाँ आके फिर से ये वन से शुरू हो जाएगा, one four two and so on, और ये कभी ख़त्म नहीं होगा। तो इसे हम इस तरह से लिखेंगे zero point one four two eight five और ये सेवन। इसके बाद ये फिर से रिपीट होना शुरू हो जाएगा वन से ही। इट मीन्स कि ये बार बार आएगा अब, तो इतने के ऊपर हम बार लगा देंगे, यानी ये सवाल कभी ख़त्म नहीं होगा। ये नॉन टर्मिनेटिंग है और ये रिपीटिंग डेसिमल है। नॉन टर्मिनेटिंग इसलिए क्योंकि कभी ख़त्म नहीं होगा, और रिपीटिंग डेसिमल क्योंकि इतना होने के बाद सेवन पे पहुंचने के बाद फिर से one four two eight five seven चल जाएगा, उसके बाद फिर से one four two eight five seven चल जाएगा। तो ये इसकी डेसिमल एक्सपेंशन हो गई है। अब ये जो दो तरह की डेसिमल एक्सपेंशन आपने देखी है ना, एक तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल, क्योंकि ये सवाल यहाँ जीरो आ गया, रिमाइंडर सेकंड पार्ट में ये पूरा खत्म हो गया, इसे हम टर्मिनेटिंग डेसिमल बोलते हैं। और नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल्स जो होती हैं ये वाली, ये दो तरह के जो सम्स होते हैं ना, ये रैशनल नंबर्स के होते हैं। रैशनल नंबर्स के अंदर या तो आपकी डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग डेसिमल होगी या फिर नॉन टर्मिनेटिंग होगी लेकिन रिपीटिंग डेसिमल होगी। तो लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।